मेरे खुदा परमेशर हमारे घर परिवार को तेरे पवित्र लहु में कवर करते है इस घर के चोखट को इस घर के चारो और से परमेशर पिता जमीन दिवार को तेरे लहु से हम भो देते हैं तेरे लहु से हम पिता प्रभु येश्यू कवर कर लेते हैं हमारे घर के हर एक हिस्से, हर एक कमरे, हर एक कमरों के अंदर आना जाना वो entry points, प्रभु येशु, entry doors, नासरी येशु के लहु से हम धो देते हैं, हमारे खिड़कियों को और हमारे main entry door के चौकट, हम नासरी येशु के लहु से धो देते हैं, नासरी येशु के लहु से हम इर्द गिर्द में आबा फादगोड तेरे लहू को छिड़क देते हैं तेरा लहू पिता परमेश्वर हमारे लिए हमारे चार दिशाओं पर लग जाएं मेरे येशु नासरी के लहू आपके लहू को पिता परमेश्वर नासरी येशु के लहू को पिता परमेश्वर हमारे ह पर दूल मिटी कन में हम रिलीस करते हैं हमारे उपर परमेश्यर, तेरा प्रभूता हो, तेरी राज चले तेरा सामुर्थी अभिशेक हमें छुड़ाएं हमें स्वतंत्र करें, हमारे जीवन को आज़ाद करें आज के समय के लिए पिता परमेश्वर तेरा सामर्थी अभीशेक हम पर राज्य करे और हमें पिता परमेश्वर तेरे संगती में जलने का आसान रास्ता मिले री बाखाती नारा बहा अख़ती रुपहोशकर बखासी राल रुपहांतरा तेरा वचन कहता है कि मेरे स्वरगदूद मैंने तुझ पर अपॉइंट कर दिये है कि वो तेरे देखबाल करे वो तेरे रखवाली करे और तेरे पैरों से ठेस ना लगे इसके लिए तुझे हाथो हाथ उठा लेनी कि मैंने उनको आग्या दे रखी है मेरे पिता तुने कहा है कि संकट के समय तु मुझे पुकार मैं तु तेरी सुनूंगा तेरा वचन कहता है कि क्योंकि उसने मेरे नाम को जान लिया है इसके लिए मैं उसे उन्चे स्थान पर रखूंगा पिता हमारी उन्नती तुझ से आती है हमारा रोना तु सुनता है हमारे पुकार को परमेशड तु जवाब लेकर आता है तेरा सारा स्वर्ग हमारी तरफ से है इसके लिए तुझे धन्यवाद करते है हर योनिवर्स के हर चैनल्स प्रभु येश्य तेरे नाम के सामने जोक जाते है और हम अपने घुटने को टेक कर प्रभु येश्य हम कबूल करते है प्रभु वंका प्रभु बाट्शाहों का बाट्शा नासरी येश्य मसी प्रभु तु हमारा प्रभु येश्य मसी उद्धार करता हमारा प्रभुवं का प्रभु, बढशाहं का बाशा, हमारे जीवन दाता, हमें मृत्यों में से पार लेकर जाने वाला, हमारा अगवा, हमारा सबसे महानसरव, शक्तिमान परमेश्वर का, इकलोधा प्रीयो बेटा, हम तेरे अधीन आजाते हैं, अपने घुट्णों को टेक हम तुझे नमन करते हैं और तुझे स्विकारते हैं हमारे रदे में तु राज्य करें हमारे जीवनों में तु राज्य करें ऊतल था मीजोे से तु राज्य का जीवनों में तुझे स्विकार जाण जोड़ी स्विकारते हैं तु रहाज्य करें तु राज्य करें पिता परमेशर हम अपने आप को तुझे सरेंडर करते हमारे मन को हमारी इच्छा भावनाओं को प्रभु येशु हम तुझे समर्पित कर देते हैं हमारे conscious, unconscious, subconscious mind को प्रभु येशु हम तुझे समर्पित कर देते हैं ना बल से ना ताकत से परमेशर तेरे आत्मा के द्वारा आज हमारा तुझे समर्पित कर देते हैं समय तेरे पवित्रा हातों में देते हैं मेरे खुदा परमेशर आज हमारे घर के हर चीज़े हर एक परमेशर धूल मिट्टी कन आग और पानी और परमेशर हवा के अंदर के हरे कल नासरी येशु तेरे लहु से हम दो कर साफ करते हैं आबा फादिगोड हमारे घर का एट्मॉस्फियर हम तेरे लहू में धो देते हैं हमारे परमेशन सारे सर के बाल से लेकर पैरों के तलवों तक प्रभु येश्यो नासरी का लहू लगा देते हैं मेरे खुदा परमेशर हमारे घर के छट जमीन दिवार में येशु तिरा लहू उंडेल देते हैं। हम नासरी येशु के लहू को उंडेल कर पिता हमारे घर के चारो दिशाओं में चारो और से नासरी येशु का लहू हम हमारे लिए पिता परमेशर फैला देते हैं। मेरे येशू नासरी का लहु पिता परमेश्वर हमारा आना जैसा आशिशित है हमारा जाना भी आशिशित और पिता मिश्र हमारे सारे कामों के साथ खुदा हम आशिशित है इसके लिए हम तुझे धन्यवाद करते हैं अब आफजगोर्ड हमारे वेहिकल्स को हमारे पिता उटने बैठने चलने फिरने बोलने की हर एक हरकतों में नासरी येशु ते लहु हम छिड़क देते हैं नासरी येशु के लहू हमारे हर एक फैसलों में हम रिलीस करते हैं, हमारे फैसलों के अंदर के हर एक हमारे जो भी शब्द है, जो हमारे फैसले बनाते हैं, जो हमारी सोचे हैं, जिसमें हमारे फैसले निवास करते हैं, हम नासरी येशु के लहू से धो देते हैं, हमारे मन के अंदर बैठे हुए हर एक दुवी धाय, हर एक कन्फूशन, हर एक गड़बडिया, हर प्रकार के हमें नासुलजने वाले रास्ते, हम नासरी येशु को दे देते हैं, हमारा सारा बोज, सारा बॉर्डन, हर चिंता, दुख, कश्ट को नासरी येशु मसी के उपर हम रख देत हमें परमेश्वर के शांत और पवित्रता और सामर्ति अभी शेक में लेकर जाने के लिए, पवित्र आत्मा हम को दिया है, हमारे अंदर परमेश्वर का अनतकाल का जीवन प्रगड़ करने वाला आत्मा मौजूद है, हम अपने आँखों को नासरी येशु के लहु से दो क दो कर शुद करते हैं, हमारे कानों को नासरी यशु के लहु से दो कर शुद करते हैं, हमारे जुबान नासरी यशु के लहु से दो कर हम शुद करते हैं, हम पिता परमेशर अपने ब्रेन में नासरी यशु का लहु लेते हैं, हमारे माइंड में नासरी यशु का लहु लेते हम आज़ाद हो जाते हैं हमारे चहरे को नासरी येशु के लहु से हम धो देते हैं नासरी येशु के लहु में खुदा पर मेश्वर हमारा ये शरीर पवित्र आत्मा के अधिन कर देते हैं ये शरीर पर मेश्वर का मंदीर है इस शरीर का हलचल पर मेश्वर के आत्मा के कारण है इस शरीर मेश्वर के सारी बातों का निवास करने वाला जगह है ये शरीर का कोई भी अंग कोई भी भाग हमारा अपना खुद का नहीं है हम पर मेश्वर को दे दिये हैं हमारा सब कुछ का मालिक पर मेश्वर है उसने हमें सरुष्टी किया है इस शरीर को उसने बरतन के समान उसके इस्तेमाल के लिए रखा है उसके इस्तेमाल में हमारे शरीर के सारी अंग इस्तेमाल के लिए दे दिये जाते है मेरा सर्वर शक्तिमान पर मेश्वर इस शरीर में पवित्र आत्मा रहने के लिए दिया है इस शरीर में पर मेश्वर का आत्मा निवास करने के लिए आया है इस शरिर में सच्चाई का आत्मा निवास करता है हमारे अंदर परमेश्वर की सच्चाई निवास करती है रबाखातीना बहा अखतीर बहुशकर रबाखातीना महंतराल रबाखासा हर घुटना ठीके का हर जुबान कबूल करेगी नासरी येश्व मसी प्रभु वोंका प्रभु है बाख्शाहों का बाख्शा है ये घुटना ये मिट्टी के बरतन में लगा हुआ ये घुटना नासरी येश्व के नाम के सामने घुटने तिक जाते हैं और हम परमेश्वर पिता को नमन करते हैं हम अपने गुटनों के बल आकर कहते हैं, हमारा प्रभुवों का प्रभु बाद्शाहों का बाद्शा, मुर्दों में से जी उठा, परमेश्वर का इकलोता प्रीय बिटा, प्रभु येश्व मसी, हमारा प्रभु है, ना बल से ना ताकत से पर परमेश्वर के आत्मा के द्वारा, हमारे जुबान आज परमेश्वर के आत्मा तु ले ले, हमारी आवाज ले ले, हमारे रदे के अंदर गहरी बात को तु अपने कब्जे में ले ले, तू चाहता है उस दिशा में हमको लेकर चल हमें नए आइडियास दे पवित्रात्मा हमारे मन के अंदर नए सोच दे पवित्रात्मा हमें प्रॉफिटेबल रास्ते चला खुदा परमेश्वर हमें परमेश्वर के सक्सेस्फुल रास्तों के अंदर लेकर आप विद्रातुमा हमारे भविश परमेश्वर चाहता है उस रास्ते से होकर आज चला हमें तु परमेश्वर ने ठहराए हुए डेस्टिनी की तरफ जाने वाला आज का दिन हमें चला तेरा वचन कहता है धर्मियों के मार्ग परमेश्वर तयार करता है हमारे बोड़ी के अंदर का हर एक नर्वस सिस्टम हमारे बोड़ी के हर एक सिस्टम खुदा नासरी येश्व के लहु को सुने जो शरीर और लहु नासरी येश्व का हमारे लिए तोड़ा गया हमारे लिए बहाया गया वो हमने खाया है हमारे शरीर के अंदर परमेश्वर तेरा शरीर नासरी येश्व का शरीर आचुका है वो परमेश्वर तुने जो वाचा अबरहाम को दिया तुने जो वाचा येश्व मसी के साथ बांधा हमको तुने उस वाचा के अंदर ले लिया है इसके लिए परमेश्वर ये शरीर पवित्र मंदीर है ये शरीर धर्म और सामर्थ के साथ भरा हुआ सच्चाई के भेद जानने के लिए ठहराया हुआ और इसके अंदर परमेश्वर की महिमा रहने के लिए आया है धन्यवाद पिता परमेशर ये शरिर जो नाम से जाना जाता है खुदा परमेशर वो तेरे सामने पिता शुद्ध और पवित्र ठहराया गया है ये शरिर जिस समय जन्माया गया है खुदा वहाँ पर परमेश्वर पिता तु उपस्तीत रहा और इस शरिर के तुने परमेश्वर निश्चत किया उद्धार देने का समय हम तुझे धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर कि तुने हमें अप्रूव किया, हमें एक्सेप्ट किया धन्यवाद करते हैं खुदा परमेश्वर तुने हमें एग्री किया, हमें परमेश्वर तुने अपनाया हमें तुने अपनी संतान बनाया इसके लिए हम तुझे इस भेद इस रहस्यक को जानते हुए कि हम तेरे संतान है, हम तेरे वारिस है, हम तेरे रज्ज के मिरास के लिए चुन लिए गए है हम तेरी प्रजा है हम तुने ठहराय हुए काम करने वाले तेरे काम करने वाले तेरे विन्यार्ड्स में हम है हम को परमेश्वर तुने आवाज दिया और हमने पिता उस आवाज के पीछे चल दिये क्योंकि हम पिता प्रभु येशु मसी की आवाज को पहंचानने वाला वो सुनने वाले कान प्राप्त किये देखने वाला आंखी हमने प्राप्त किया तूने वो अनुग्रहा हम पर दिया तूने हम पर वो पवित्र आत्मा को मंड्राने दिया जिसने हमको ये बाते सिखाई और हमने उस समय से लेकर अभी तक तेरे पीछे चलने का अनुभाव प्राप्त किया धन्यवाद पिता परमेश्वर हम धन्यवाद करते हैं रबा बहा अखतीर बहा अशकर बकासी रहालर बहांतरा हम परमेश्वर अपने नहीं है हम अपने खुद के नहीं है खुदा परमेश्वर तुच चाहता है उस बात के लिए पिता हम सहमत हो जाते हैं हम उस बात के लिए पिता परमेश्वर अपने हर एक बात खुदा तेरे सामने रख देते हैं और हम तूज कहता है उसी बात को हम मन्सूर कर लेते हैं मेरे खुदा परमेशर तू हमको खाली बरतन नहीं रखता है तू हमको परमेशर तेरे उज्याले से भर देता है ये बरतन तेरा उज्याला है खुदा परमेशर ये बरतन तेरे प्रकाश से भर चुका है तेरे उज्याले से भर चुका है, तुने इसे उन्चे पर रख दिया है, इसके द्वारा अंधेरे में टटोलने वाले, दिशाओं को ढूंडने वाले, इस जोती को देखते हैं, और वो अपने दिशाओं को प्राप्त कर लेते हैं, मेरे खुदा परमेश्वर, हम पिता उस ज लखने के लिए पिता परमेश्वर, सब जगहों से खुदा, हम पिता तेरे रोश्णी को फैलाने के लिए हैं, आबा अफ़ाद गड़ हम तुझे धन्यवाद करते हैं, आबा इस बरतन के अंदर कोई पवित्र को पिता अपवित्र नहीं कर सकता है, इस बरतन को कोई कोई भी अशक्त करने वाली चीज, कोई बीमारी, कोई इन्फेक्शन्स, या कोई भी प्रकार का पिता, कोई जादू, टोना, मुर्ती, पुझा, या कोई भी पिता परमेश्वर, कुडा, कच्रा, ऐसा कुछ भी पिता परमेश्वर, इस शरीर के अंदर रुकने नहीं जाए, पवित्र आत्मा अपना जोर बढ़ा, और अशुद करने वाले सारे शक्तियां हमारे शरीर में से खतम कर दे, रबा खतीन, आशकरः, रबा खतीन, रबा हंतर, हलर रबा कसा, हमने खाया पिया सब कुछ में पवित्र आत्मा, तो अपनी आग को उंडेल दे, और हमा पारा शरीर कोई भी बरबात करने वाले रास्ते में हम अपने शरीर को ना दे पाए। शरीर रास्तों को पिता पर में शरीर अपने अंदर लेकर ना रहे। अब अफ़ाद गौड हम तुछ से बिंती करते हैं। ये शरीर धार्मिक्ता के कामे में जोड दिया जाए। ये शरीर पवित्रा और शुद्ध मार्गों में दे दिया जाए। ये शरीर और शुद्ध मार्गों में जोड दिया जाए। जो आज हमको देखने की जरूरत है उस दिशाओं में हमारे फोकस तू लेकर आखुदा हमारा ध्यान उन बातों में लेकर आखुदा परमेश्वर जो रास्ते पिता आज हमको चलने की जरूरत है उसकी ग्यान बुद्धी समझ पिता हमें खोल दे खुदा परमेश्वर आज पिता हमें जिन बातों के सामने से होकर जाना है वो सब कुछ के लिए तू हमें तैयार कर पिता परमेश्वर रिबान्त आशकर बेखती ले बहांतरा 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 ले धन्यवाद करते हैं पीता परमेशर मेरे पीता परमेशर हम इस शरीर के द्वारा खुदा तरी महिमा के काम करते हुए ना ठके खुदा इसके अंदर का बल तू बन जा पवित्रा आत्मा इसके अंदर से तू होकर जल खुदा इसके अंदर से होकर तू हमारा मार्क दर्शा हो खुदा तू हमारे लिए पहचान हो पवित्र आत्मा तू हमारे अंदर से पिता परमेश्वर अपने आपको प्रगट करता रहे आब अफवादर की इच्छा, पिता परमेश्वर की इच्छा तू हमारे द्वारा चलता रहे हमारे पैरों में तू आकर रहने लग पवित्रात्मा, हमारी हातों में आकर तू रहने लग पवित्रात्मा, हमारे जुबान में आकर तू रहने लग पवित्रात्मा, हमारे फाइव सेंसस में आकर तू रहने लग पवित्रात्मा, तू पवित्रात्मा हमारे पेट में, हमारे छाती में, हमारे पीठ में, पवित्रा आत्मा तू आकर रहने लग, हमारे गर्दन में तू आकर रहने लग, हमारे गले में तू आकर रहने लग, हमारे चेहरे में तू आकर रहने लग, हमारे कानों में तू आकर रहने लग, हमारे नतुनों के श्वास में आकर तू रहने हमारे माथे में तू रहने लग हमारे बालों में पवित्र आत्मा तू आकर रहना शुरू कर पवित्र आत्मा हमारे सारे स्कीनी में पिता परमेश्वर पवित्र आत्मा हमारे अंदर तू रहना शुरू कर हमारे हर एक पिता कत्रा कत्रा लहू प्रभू येश्व तू आके तेरे आत्मा में हमको पिता भर दे हमारे शरीर के हर हिसे हर भाग पवित्र आत्मा तू अपने कबजे में ले और अपने लिए इस्तिमाल कर अपने लिए उसे संभाल कर रख पवित्र आत्मा तू अपने काम के लिए हमारे शरीर को संभाल के रख अपने इरादों के लिए पवित्रात्मा तु हम को पूरी तरह से तेरे कबजे में ले ले हम अपने आप के नहीं है पवित्रात्मा हम तुझे समर्पित हो जाते है हम इंटर्नली एक्स्टर्नली सब कुछ पवित्रात्मा हम तुझे दे देते है और राब बहा अकती रुपहशकर बखातीन नमांतरा रिदान आशकर बेखतीलर बहांतरा हलर बहा कसा रिदेलल लेखतीन रबहा अकती रुपहशकर बखातीन नमांतरा We give everything to you, Father God सब कुछ हम तुझे दे देते है, पवितरात्मा सब कुछ हम तेरे सामने उंडेल देते है, पवितरात्मा हम अपना कुछ नहीं, हम कुछ भी नहीं, खुदा हम सब कुछ तेरे हाथों में उंडेल देते है, पिदा परमेश्वर रिबान आशकर बेखतीलर बहांतरा हलर बहा कसी हुझो जोलर हैантरा ना बल से ना ताकत से पर परमेश्वर के आत्माही के द्वारा हम सब कुछ कर पाते है अब तेरे हातों में ये दोनों चीज़े दे देते हैं हमारे रिदे के गहरी बात अभी तक पिता जब हम पिता परमेश्वर समझे नहीं है हम जब पीता परमेशर कभी कोई बाते पीता परमेशर हमको समझ नहीं आई है हमारे रदे में वो unresolved areas of life तेरे हातों में दे देते है अब पीता उसके बारे में तू चिंता कर पवित्रा आत्मा उसको पीता परमेशर तू जवाब में बदल दे उसके अंदर कोई ऐसा सवाल बैठे रहने मत दे उसके अंदर कोई परमेशर पिता रदे के अंदर कोई तेरे विरोत की बाते बैठे रहने मत दे पवित्रा आत्मा ऐसा कोई भी पिता अंधेरे के काम हमारे रदे में छुपकर बैठने मत दे आब अब वादगोड तेरा उजियाला भर भर कर हम में भर जाए पिता तेरा उजियाला हमारे रिदे के कोने कोने को साफ कर दे तेरा उजियाला पिता परमेश्वर आए और हमारे हिसे हिसे पुर्जे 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 पवित्र आत्मा के सामने खोलते जाए और हम परमेश्वर के सामने पूरन रूप से पिता तेरे पवित्र पिता तेरे उजियाले से हम भरते जाए मेरे खुदा परमेश्वर तेरा उजियाला इतना महान है खुदा कि जब हम उजियाले के काम करने लगते हैं अंधेरा उसका सामना नहीं कर पाता है अंधेरे के काम पिता परमेशर उसके सामने रूप नहीं पाते है आबा फाद गौड हम तेरा धन्यवाद करते है हमारे घरों को उजियाला दे खुदा हमारे कामों को उजियाला दे खुदा हमारे सोचों को उजियाला दे खुदा हमारी आंखों को दुरुष्टी को उजियाला दे खुदा आबा हमको उजियाला दे आबा फादर गौड आबा फादर गौड हमारे हर एक हिस्से जो पिता परमेश्यर हम मेंटेन नहीं कर पाए या हमने पिता खो दिये या कोई प्रकार से डैमेज हो गए आबा हर एक हिस्से कुदा हमारे घर के, हमारे जीवन के हमारे फाइनांस के, रिष्टों के हर वो हिस्से कुदा हमारे फ्यूचर के, करियर के सब कुछ पिता हम तेरे अधीन कर देते है आबा फाद गौड हमको पूर्न रूप से पिता परमेश्वर तयार करने की हम तुझसे बिंती करते है आबा फाद गौड हम जो डेस्टिने में तु हमको पहुंच जाना चाहता है उसके लिए हमको तयार करने के लिए हम तुझे मांगते हैं हम तुझे धन्यवाद करते है पिता तिरा स्वर्ग हमारे लिए खोल कर रखा गया है तु परमेश्वर हमारे लिए अवेलेबल है हमें तु परमेश्वर एक्सेस करने के लिए सब कुछ दे रखा है तुझे धन्यवाद करते है आज कोई घटी नहीं कोई हमारे लिए चिंता का विशय नहीं है कोई तरह से परमेश्वर पिता हमारे जीवनों को कही पर भी खुदा परमेश्वर Unresolved Areas हमारी चिंताओं का विशे नहीं रहा है हम तुझे धन्यवाद करते हैं कोई संदेह, कोई डर, कोई दुवीधा, कोई भी परमेश्वर पिता हमारे अंदर बोज नहीं रहा है क्योंकि तेरा वचन कहता है, अपने बोज परमेश्वर पर डाल और वो तेरे मार्ग को तयार करेगा और वो तुझे संभालेगा आबा फाद गौड, वो हमें डगमगाने नहीं देगा, तेरा वचन कहता है, मेरी शांती दायक वाचा तेरे साथ हमेशा के लिए दे दी गई है आबा फाद गौड, तुने एक बड़ा सा दया हम पर किया है, बड़ा उजियाला तुने आज हम पर रखा है, जो तु कभी भी हम से अलग नहीं करने वाला है हम तेरा धन्यवाद करते है, तुने निश्चित कर दिया हमारे जीवन में अनंत काल के लिए खुदा, कि हम तेरे संतान है खुदा, पर मैं शुर हम तेरा इस बात के लिए पूरी मन से धन्यवाद करते है पर रखा हमारे जीवाद करते है धन्यवाद करते है अब अफ़ाद गौड, हर एक बिटरनेस हमारे अंदर से दूर कर, हर एक पिता अन्फर्गिवनेस को और हर प्रकार के जियलसी, हर प्रकार के परमेश्यर, हमारे अंदर का स्टीन जीनेस, कंजूस्पन और पिता हमारे अंदर का जितना भी पिता परमेश्यर, जो हमारे लिए सेहत मंद ऐसा नहीं है ऐसा सब कुछ खुदा नासरी एशु के नाम से हमारे जीवन के अंदर से हम उखाड़ देते है हमारे शरीरिक मन नासरी एशु के लहु से हम बंद कर देते है नासरी एशु का लहु हम हमारे शरीर के मन को पूरन रुप से बंद कर देने की हम परमेश्वर के आत्मा के हातों में दे देते है नासरी येश्व के नाम से हमारा self-centeredness हमारा खुदी के उपर ध्यान हम destroy कर देते है नासरी येश्व के नाम से हम पिता परमेश्वर के हो जाते है हम परमेश्वर के लिए जीने के लिए हो जाते है जैसा परमेश्वर जाता है उस दिशा में मुड़ने के लिए हम हो जाते हैं हम कोई भी area of life में अपने खुद के नहीं है हम धन्यवाद करते हैं खुदा परमेश्वर हम धन्यवाद करते हम अपने प्रान के अंदर हमारे soul के अंदर हमारे emotions में जो भी पिता परमेशर ठेस लगी है जो धोके खाए है जो परमेशर हमको जो पसंद नहीं ऐसे चीजों से होकर हमने गुजारा है आबा फाद गौड जो पिता अस्साहिय यातनाओं को या कोई भी प्रकार से पिता परमेशर हमारे जीवन को पिता हेलपलेस अवस्थाओं से गुजरना पड़ा ऐसा हर एक पिता परमेशर जो हमारे सोल को पिता परमेशर जखमी अवस्था बना दिया है नासरी ये शुके लहों से हमारे वो सारे दर्द खतम हो जाए वो सारे दुख खतम हो जाए उसके उपर परमेशर का आत्मा हमारे अंदर तसलियों को लेकर आए परमेश्वर का आत्मा हमें तसली दे, हमें शांत करे, हमारे सारे हर तूटे हुए मन के अंदर परमेश्वर के हर एक हिस्से बना दे, परमेश्वर के उप्योग का वो जगह जमीन तयार कर दे, पवित्र आत्मा हमारी भावनों में तू अपना राज्य बना, तू अपना प् इच्छा को पवित्रा आत्मा अपनी प्रभुता में ले ले अपने डोमीनियन में ले ले तो हमारा विल हमारी इच्छा तेरे सबमेशन में तेरे अधीनगी में रहने के लिए हमारी सहायता कर हमारी सहायता गर्पवित्रा आत्मा रिबांत आशकर विखटील अरबाँनत रहासेल अरबाँनत्रा रुदाला लाका सीहिजेल अरबाँनसा ہमारे मैंड विल को पिता परमेशर हमारे've conscious and conscious subconscious को नासरी येश्यु तेरे पवित्रा हातों में दे देते है प्रभु येशू, हम तेरे हाथों में आ जाते हैं, पवित्र आत्मा हमको स्वीकारने की, हमारे भावनाओं को स्वीकारने की, हम तुस्बे बिंती करते हैं हर एक स्टोर हाउसे में रखे हुए चीजे हमारे हर एक पिता पानी और पिता परमेशर हमारे पहने के कपड़े हर चीज नासरी एशु के लहों से हम धो देते हैं नासरी एशु के लहों से जो भी हमारे घर का कोई भी कोना कोई भी जगह जो पिता लोग आते जाते हैं और पिता परमेशर हम पिता उनके उपर निगरानी नहीं रख सकते लेकिन मेरे एशु जो भी पिता परमेशर इस घर के अंदर कोई भी अशुदकाम छुपाया हुआ है नास्री एशिक के नाम से पविता आत्मा की आग उतर कर आए और उन शक्तियों का भश्म कर दे और जिस किसीने पिता इविल आई से स्पेल पावर से हमारी मांसिक्ता को हमारे जीवन को ठेश पहुंचाई है उसके स्पेल पावर के हार एक कारी-गरी नासरी येशु के नाम से हम डेस्ट्रॉई कर देते हैं नासरी येशु के नाम से जितना भी स्पेल पावर किसी ने भी कहीं से भी हमारे जीवन के उपर उंडेला है जो भी शक्तियों को उस पेल में से हमारे अंदर अक्टिवेट किया है नासरी येशु के नाम से मैं उन शक्तियों को पावर्स को बान देती हूँ, खाड देती हूँ, ठीक देती हूँ, हमारे जीवनों के बाहर निकल जाए, नासरी येशु के नाम से, मेरे येशु नासरी के नाम से, हमारा जीवन पवित्र आत्मा से भर जाए, हमारे अंदर शा हमारे मन को जहां किसी नेब कोई भी विच्च्छ करके जिस जगह से शुरुवात किया है उस जगह को तोड़ देते है nihasri yessu के नाम से हमारा मन हमारी माइंड naasri yessu के नाम से उन शक्तियों में से डिस्कनेक्ट हो जा हमारे ब्रेन नासरी येशु के लहु से हम धो देते है हमारे ब्रेन के हर एक सीक्रिशन्स नासरी येशु के लहु से धो देते है हमारे ब्रेन के नर्वस सिस्टम नासरी येशु के लहु से हम धो देते है हमारे घर के अंदर लाया गया हर एक नया चीज नासरी एश्य के लहु से हम धो देते हैं हमारे घर के बाहर गया हुआ हमारे चीजे नासरी एश्य के लहु से हम धो देते हैं उसके ओपर कोई भी शेतान के काम हो नहीं पाएंगे अगर हमारे जीवन को कहीं से भी एक्सपोस करके रखा गया है अशग काम के लिए नासरी एशु के लहु से हम उन सारे हमारे जगहों जमिनों को कवर कर देते हैं हमारे बाढ़ा नासरी एशु के लहु से हम बना लेते हैं पुवित्र परमेश्वर का प्रेम, पुवित्र शान्ती हम धारन कर लेते हैं, हमारे अंदर नासरी येश्व को हम धारन कर लेते हैं, हम पहन लेते हैं, नासरी येश्व को हम पहन लेते हैं, उसके धार मिक्ता के वस्तर हम पहन लेते हैं, उसके प्रशन साओं के वस्तर हम प आत्मा और सच्चाई से अराधना करने वाले अराधक हम अपने आपको कहते हैं आत्मा तु पवित्र धार्मिक्ता के आत्मा हमारे जीवन में भर जा ज्यान बुद्धी समझ में भर जा हमें फेवर काइडनेस लविंग काइडनेस से हमारे अंदर तेरा काम होने दे आज परमेश्वर हमारे घर के अंदर स्वर्ग का हर एक हिस्सा खोल दे जो तू चाहता है हमको उससे कनेक्ट कर हमें उसके अंदर एकसेस होने के लिए रास्ते दे परमेश्वर आज हमारे घर तेरे स्वर्ग दूतों से भर दे तेरे स्वर्ग की अगवाईयों से भर दे आज हमारे घर परमेश्वर के शांति से भर दिया जाए परमेश्वर के अगवाईयों से भर दिया जाए आज हमें परमेश्वर के लोग लोकेट कर सके जो हमें परमेश्र पंदर होकर हम जाए जिस मेंसे कभी हम नहीं गए लेकिन अब हमको उसमें से जाने का हीयां परमेश्र ने दिया और हम उन रास्तों से होकर पार निकले कल तक जिस बातों को हमने असंभाव करके छोड़ दिया था आज मेरा खुदा परमेश्वर का अनुगरह हमारे उपर आ जाए हम संभाव करने वाले रास्तों के द्वारा हम परमेश्वर के आत्मा के चलाए जाने और परमेश्वर के सफलताओं को देखते हुए हर वो काम को जो असंभाव समझ कर छोड़ दिये थे हम उन कामों को आज पूरा कर पाए पवित्रा अनुगरह से हमें भर दे परमेश्वर रबांत आश्के रबेखतील रबहांतरा हर चलेंजर्स हर चुनावतिया जो हमारे लिए पहाड बनी हुई थी वो हमारे लिए परमेश्वर जमिन के स्तर बना दे नासरी ये श्के नाम से हम मांगते हैं पिता रबांत आश्के रबेखतील रबहांतरा जो जंगलों के आत्माँ से जो कोई पहाडों के आत्माँ से जो कोई नदी नालों के नहरों के आत्माँ से हमें पच्छाडने के लिए कोई भी किया कराया I cannot break in the name of Jesus Christ उसके कवनेंट्स थोड़ जा एशु के नाम से उसके सारे किये कराय करतिया थोड़ जा हमारे उपर से नासरी एशु के नाम से हम पिता पर मेशर हमारे पानी को नासरी एशु के लहु बना देते हैं हमारे खाने पिने की चीज़ों को नासरी एशु मसी का लहु छू देते हैं और हम उसमें सब कुछ नासरी एशु के लहु से भर देते हैं हमारे अनाज नासरी एशु के लहु से भर जाए हम जो कुछ भी इस्तिमाल करते है हम सब कुछ नासरी येशु के लहु से बर देते है हमारे नतुनों के श्वास में से हमारे सारे शरिर के भाग नासरी येशु के लहु से हम बर देते है हम नासरी येशु के लहु से लोडेड है हम पवित्र आत्मा से लोडेड है हमारे उपर नासरी एशु का लहु हमें मैंटलिंग करे नासरी एशु का लहु हमें भर दिया जाए इस घर के चीजों के उपर नासरी एशु का लहु आजाए इस घर के डोर्स के उपर और विंडोस के उपर नासरी एशु का लहु लग जाए इस घर के पैसेज में इस घर के चारो दिशाओं में नासरी एशु का लहु नडेल आ जाए इस घर के हर एक दिवार में नासरी एशु का लहु नडेल दिया जाए इस घर के चछत और जमीन में नासरी एशु का लहू उंडेल दिया जाए इस घर के ग्रिल्स में और उस ग्रिल्स के चछत में नासरी एशु का लहू उंडेल आ जाए हम नासरी एशुक लहु हर पशु और प्रानियों में, हर एक पेड़ पाउधों में उंडेल देते हैं, जिसके भी अंदर कोई भी हमारे विरोध काम करने के लिए दिया गया है, जो हमारे ग्रिल के छट के उपर जो पक्षियों को बेच कर दाना चराते हैं, या कोई भी प्र हमारे ग्रिल के छट के उपर, हमारे घरों के छट के उपर, नासरी एशुक लहु लग जाए, वो सारे प्रानी, वो सारे पशु, वो सारी चीज़ें, जो किया कराया, I command, break in the name of Jesus Christ, हर एक हमारे आंखों के सामने लगाए होई spiritual entities, I come on, break, break, break in the name of Jesus Christ, परमेश्वर के स्वर्गदूत कब जा करो, हमारे जहां जहां एरियास ओफ लाइफ हमने छुटकारे में लाकर परमेश्वर के आत्मा के सहायता से, हमने परमेश्वर के आशिशों से भरने के लिए, हमने काम कर रखे है, उस जगहों में परमेश्वर के स्वर्गदूत अक्योपाई हो जाओ, उसके कोई भी हिस्से शैतान के कामों के लिए नहीं देना है, हमारे च्छत के अपर कोई इविल एजेंट्स का काम नहीं होना है, नासरी एशु का लहू हम लगा देते हैं हमारे घरों के सामने हमारी आंखों के दुरुष्टी में जितनी भी जगह है जमीने है नासरी एशु का लहू वहाँ पर लगा देते हैं और हम पर मेश्वर के स्वरगदूतों को मांगते हैं हमारा विरोत करने वाली शक्तियां हमारे करीब ना पहुंचने पाए कोई भी शक्तियों का जोर हम पर प्रबल होना नहीं है नासरी एशु के नाम से रबांत आशकर अभाखतील अरबहंतरा हमारे पीठ के पीछे से नासरी एशु के लहु से हम धो देते हैं और पीट के पीछे लगाए गए शस्त्र, break in the name of Jesus, I command you, हमारे हर एक टांगों में, हातों में लगाए शस्त्र, break in the name of Jesus Christ, नासरी एशु के नाम से, हर एक हरकते, जो हमारी समझ में नहीं आया है, लेकिन वो हरकते evil affairs है, नासरी एशु के नाम से, catch fire, हर एक चीज़, जो हमारे दिवारों के उपर लगाए रखी है, जो हमारे दिवारों के उपर बाहर से लगाए रखी है, जो हमारे घर के अंदर से नहीं, लेकिन बाहर से है, नासरी एशु के नाम से, घर जा, ठोट जा, destroy हो जा, जल के भस्म हो जा, नासरी येश के नाम से तुझे आग्या करते हैं बाते कोई अशुध आत्माएं किसी के भी आने के द्वारा किसी के चीजों के लाने के द्वारा किसी के भी मनों के अंदर या अपने साथ उठा के लाने के द्वारा जो भी ऐसा काम किया गया है I come on that spirit be bound in the name of Jesus and I cast you out from my house in the name of Jesus Christ परमेश्वर हमारे threshold में नासरी ये शुकर लगा देते हैं लहू और पिदा परमेश्वर हम मांगते हैं तेरा स्वर्गदुत हमारे threshold पर खड़ा रहे और ऐसी शकुतियों को दुबारा हमारे घर के अंदर प्रवेश करने न दे मेरे परमेश्वर हमारे सामने बिल्डिंग के इर्द गिर्द में कोई शक्तियों का प्रयोग हम पर चले ना दे कोई रिच्वल्स हमारे खिलाफ हमारे इर्द गिर्द में ना किया जाए हर रिट्वल्स के ओपर मैं नासरी ये शुकर लहू डाल कर डेस्ट्रॉई कर देती हूँ वो जमिन पर मेश्वर के स्वर्गदोत के कबजे में देती हूँ वहाँ पर कोई भी हमारे खिलाफ किया कराया नहीं होना है नासरी ये शुकर नाम से मेरे खुदा पर मेश्वर कोई शरीर के अंदर की शक्तिया जो हमारे खिलाफ अपने आपको बल चड़ाती है नासरी ये शुकर नाम से अब भी मैं आग्या कर रही हूँ घर जा, घर जा, get out from that person in the name of Jesus Christ प्रभु ये शुनासरी के नाम से हर वो शरीर पर मेश्वर के कामों को समझने लगे पर मेश्वर के आत्मा को समझने लगे और सर्वशक्ति मान के भाई से भर जाए और पर मेश्वर के क्रोध को जानते हुए पर मेश्वर के इकलोटा प्रिय बेटा येश्व मसी के अधीन हो जाए गुटनों के बल आकर नासरी येश्व मसी को वो प्रभु वंका प्रभु बाट्शाहों का बाट्शाग रहन करे मेरे खुदा पर मेश्वर हम सब कुछ में तेरे अधीन है खुदा हम पिता अपने रिष्टों को तेरे अधीन कर देते हैं हमारे रिष्टों में जितने भी लोग है खुदा आबा फादर गॉड जो पिता हमारे साथ close connections में है उनको शुद्ध रख खुदा उनके पवित्रता धारन कर उनको मेरे खुदा परमेश्वर उनको धार्मिकता के रास्ते धारन करके दे ताकि पिता हमारे साथ रहते रहते वो हमारे अंदर कोई भी अशुद्ध काम न करने पाए आबा हमारे लिए वो फेवर को अन फेवर में बदलने न पाए हमारे लिए फर्चुन को मिस्फर्चुन ना करने पाए हमारे लिए कोई भी दुवी धाय खड़ा ना करने पाए उनके सारे संगतियों को पिता च्छाट दे जो पिता परमेश्वर तेरी ओर से नहीं है ऐसा सब कुछ उनके घरों में से उनके जीवनों में से उधेड़ दे खुदा परमेश्वर हम तुझसे बिंती करते है आबा फादर गॉड हमारे संगती के लोग तेरे उजियाले से प्रेम करने वाले बनने दे आबा फादर गॉड जो लोग पिता हमारी संगती को पसंद करते है जो पिता हमारे साथ संगती रहना उनका मनो कामना है उनके जीवनों को बदल दे खुदा परमेश्वर आबा उनके साथ संगती के लिए पिता परमेश्वर तेरा आत्मा उनको तेरा बना दे आबा फादगोड वो तेरे संतान रहे वो तेरे पवित्रता और धार्मिकता को ग्रहन किये हुए रहे और उनके विवेक बुद्धी में कोई पाप और अशुद्धता काम करने मत दे आबा हमारे संगती में रहने वाला हर एक इंसान हमारी तरह परमेश्वर और उजियाले से भरता हुआ हमें और उजियाले में भरने के मार्ग देता हुआ हमें फेवर और परमेश्वर के करीब रखता हुआ हमें प्राप्त हो आबा फादर गॉड हम भलाईयों में बदलते हुए दिखाई दे आबा फादर गॉड हम उन्नती में चड़ते हुए दिखाई दे आबब Father God, हर रास्तों को पिता, तेरे पवित्र सामर्थ धैरिय के साथ पिता, हम आगे बढ़ते हुए दिखाई दे, ऐसे संगतियों से हमें भर परमेश्वर पिता, ऐसे संगतियों को पिता हमारी लालसा दे, हमारे साथ होने दे खुदा परमेश्वर, आबब Father God, ऐसे संग तुन्हें कहा अंधेरे का उज्याले के साथ कभी मिलाप्र नहीं हो सकता है आबा तु कहता है कि धार्मिक्ता का सिहासन अधर्म के साथ नहीं लग सकता है आबा फादर गौड हमारे संगतियों में कोई अधर्म अशुधता कोई भी आपवित्र काम करने वाले ना रहे खुदा आबा फादर गौड हर वो जगह जमिन जो उनको वो काम करने के लिए पिता मजबूर करती है उसे तोड़ दे खुदा परमेशर और उनको पवित्रता में उठा ले खुदा परमेशर आबा हमारे संगतियों से पिता परमेशर उनको तो प्राप्त होने दे आबा फादर गौड तेरे गहरी बातों में खुदा वो पिता तुझे ढूंड ले खुदा और वो तेरे संगति का अनुभो और उनतियों का अनुभो वो प्राप्त कर सके तेरा अनुगरह उनके उप पर होने दे आपा फ़ाद गौड। तेरे दया का मन, तेरे पवित्रता और सामर्त और पिता तेरे प्रेम से भरावा शांत मन उनके अंदर दे खुदा परमेश्वर। परियम के मुलाकात से जो पिता वो बच्चा उचल पड़ा क्योंकि पिता परमेश्वर वो पवित्रा आत्मा नासरी येश्व मसी के सामर्त को पहचान लिया। आब फाद गौड ऐसा पिता जब भी हमारे लोग हमें पिता समर्न करें उनके अंदर पवित्रा आत्मा उनके सारी जो जखम पड़े हुए जो पिता बिगड़े हुए अवस्था को सवार दे खुदा ऐसा उचल पड़े वो सब कुछ पिता की वो ठीक हो जाए। आब फाद गौड ऐसा अभी शेक पिता हम जब किसी के सोचों में जाये तो ये होने दे खुदा परमेश्वर। पिछनाओं का वो पीछा करने लगे वो तेरे वचन पढ़ने लगे और तेरी प्रार्तनाओं में पिता वो अपने समयों को बिताने लगे अपने मनो कामनाओं को छोड़ कर वो तेरी मनो कामनाओं को लेना शुरू करे मेरे खुदा ऐसा उनके जीवन में होना शुरू हो ज जब भी परमेश्वर पिता हम ओफरिंग्स देते हैं, तायत देते हैं, हम कुछ भी करते हैं प्रभु तेरे राज्य के लिए, कुछ भी जगहों में परमेश्वर पिता हम तुझे ना भूलते हुए करें. क्योंकि मेरे खुदा वो सब कुछ देने से बढ़ कर हम जिसे दे रहे हैं वो सर्वर्शक्तिमान परमेश्वर है ओर रबबहा खतीना रबबहा अखसी हुजोल रहांसरा रुदाला लाहा खतीना रबबहा इशकर रबखतीना नमहंतरा ओ अबब फादर गॉड हम तेरे राज्य के काम पूरे करने के लिए हम जब भी कुछ करते हैं खुदा हमें उसमें घमेंड होने मत दे हमें उसके बारे में पिता चर्चाओं में उसको लिए हुए चलने मत दे हमारे अंदर परमेश्वर तो अपना प्रेम रख अपने जुब रख खुदा जितना बोलना है उतना ही हम बोले और जो नहीं बोलना चाहिए वो हमें पिता कंसेल करके रखने वाला पुवित्र आत्मा हमारे अंदर काम करें रख अपने ही बातों को तोडने वाले अपने ही किये हुए घर को बिगाडने वाले ऐसे शब्दों को पिता ऐसे पिता परमेश्वर मन और कामनां को हमें बनाने मत दे पिता परमेश्वर ऐसे रास्ते हमें को चलने मत दे पिता परमेश्वर रिबांद आशकर बखातीन अनमहंतर हालर बहागासा लह बोकतान अल लाभ हम प्राप्त कर रहे यें हमें भूलने मत दे Khuda आबाफाद गौड़ हम उनके संगती में खुदा परमेश्वर उनके मन को आनन देने वाले रहे खुदा उनके मन को तसली देने वाले रहे खुदा हम पिता उनके शांती का कारण बने खुदा परमेश्वर परमेश्वर पिता वो हमारे लिए फाइदेमन नहीं है आपा तेरे राज्य के वो काम नहीं है ऐसे सब चीज़े पवितरात्पा तु जटक कर जाड़ फूक कर पिता उसे जटके लगा कर निकाल दे खुदा परमेश्वर हम तुझे बिंती करते हैं वो सब कुछ पिता ढ़ा दे जो तेरे राज्य के काम का नहीं है आपा फाद गौड जो तेरे राज्य के लिए तेरे लिए महिमा नहीं ला सकता है ऐसा सब कुछ को खुदा परमेश्वर तु नतीज़ा दे दे खुदा नासरी ये शुके नाम से बिंती करते है आबा फाद गौड आज पिता परमेशर दिन का उझी आला हम पर तेरी बातों को रखेगा और रात का परमेशर चांद पिता तेरी अगौ़ाई को मानते हुए हमारे लिए पिता हमें फाइदे कर आएगा लेकिन मेरे खुड़ा हमारे विरोध करने वाला कोई शक थी इनके बीच हमारे विरोध नहीं खड़ा रहे पाएगा क्योंकि हमारा परमेश्वर जब हमारे साथ है तो हमारा विरोध ही कौन हो सकता है मेरे खुदा तेरे सिद्धानतों में हमें चलने के लिए रास्ते दे पिता परमेश्वर रिबाला हकती नरबाह अकतीर पहुशकर बकासा ओपोजिशन फॉर्स इसको गिरा दे खुदा परमेश्वर जो हमें तेरे रास्ते देखने नहीं देते ऐसे हर अंधकार को गिरा दे खुदा हर एक वोस पिता परमेश्वर हर एक कर्टन्स तोर दे खुदा हर वो पिता platforms break कर दे जहां से पिता परमेश्वर हमें अंधेरे के बीच में रखा जाता है और हमें कुछ दिखाई नहीं देता है अब ऐसी अवस्थाओं को तोड़ दे खुदा परमेश्वर और हमें आज़ाद कर पिता हम देख पाए खुदा परमेश्वर तो परमेश्वर है और हमारे संगती में तो कुछ कर रहा है हम देख पाए हम समझ पाए खुदा और हम उसमें आनन्दित होते जाए खुदा हमें तेरा आनन्द बढ़ता जाए पिता परमेश्वर हमारी आशाओं को पूरा होता हुआ देख कर खुदा हमारा पिता हियाओ बढ़े हमारा विश्वास और मजबूत हो जाए और नए दिशाओं को देख कर हमें आगे बढ़ने वाला सामर्क प्राप्त हो खुदा अब हम पिता बिंती करते हैं हम तेरे हातों में है खुदा परमेश्वर आज का हर प्रहर हर घड़ी हर समय नासरी येश्व तेरे लहों में कवर कर देती हूँ हमारा प्रभु केवल तू ही है खुदा हमारे लिए और कोई प्रभु नहीं है पिता तू छोड़ कर प्रभु येश्व वसी हमारे लिए कोई प्रभु नहीं है इसके लिए पिता परमेश्वर हमारे हर प्रार्थना का जवाब तू देता है आज का समय तू हमें अगवाई कर ताकि हमारे आज के दिनों के सारे काम तेरे सामने रखते हुए तुझे तेरे डर्द और भाई को लेते हुए हम पूरा कर पाए नासरी ये शुक्त नाम से बिंती करते हैं पिता सुन और कबूल कर आमें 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 बारा भाकासी हुजोल रहा रदेल रदेल रबान से खे देल और रबान से वweis की ब रखती म पाई ये पूर रखती म ऊसरी ये शुक्त नाम साल के दिनल म में पाई देल रखती मित्यों पाई झाल, भोषप्टा, भी द ऺाँग्ञ, पूरता। जो सुभकिण्यार्ण पीचित्वाइए, अदमंने मोट पैसे, ब Kazuha Cabinet, झाले मोचित्वा Оuldade का थार्वाइए, दमदों मोटुछ में आपकषव में आतर रहिए, जागेए, में आफद्वा इथेए, पॉस्क्तां ओप मुश्क फार्वीक्षा जाहा थाले साथ eightlie would, पर दिस नांदसा भूसाओ में साफ़ दर्हूंग के बास्स चल्यम् Collλλά मिए हमें आप हम शुवन के दमा कि देख हम साथ ₩ भूट अजोmbै के बास्साओं के बास्सा क wait कि दिना हम O रिदाना महा खतीर बहह कतीर बहुता राखाताना से खती इगवर बोतान आ शकरब कसी रे एहता तैंक यू फादर गॉड धन्यवाद करते हैं प्रभू येश्यू आज पिता परमेश्यर पोवितरात्मा जितना प्रारतना आज हमारे अंदर से तुने पुरा किया हम सरे दिल से तेरा धन्यवाद करते हैं पोवितरात्मा हम तेरा धन्यवाद करते है पुवित्रात्मा थैंक यू पुवित्रात्मा हमारी जुबान को इस्तिमाल किया हमारे मन को इस्तिमाल किया हमारे जहन में तुने काम किया तेरा धन्यवाद करते है पुवित्रात्मा पवित्रात्मा हमें तुन्हें fellowship दिया तेरी सहभागिता में हमें लिया तुझे धन्यवाद करते हैं पवित्रात्मा तुन्हें हमें प्रगट हुआ इसके लिए तुझे धन्यवाद करते हैं Thank you Holy Spirit We love you Holy Spirit We thank you Holy Spirit अपने आपको तुन्हें हमें जाहिर किया इसके लिए धन्यवाद करते है तु बड़े पवितरात्मा हमारे जीवन के हर एक भागों का कब्जा तेरा है खुडा और कोई नहीं हमारे लिए पवितरात्मा तु हमारे लिए सब कुछ है खुडा तु सब कुछ ले ले अपने हाथों में और जैसा परमेशर चाहता है उस आकार में हमें ढ़ा दे खुदा नासरी एशु के नाम से पवित्र पिता हमारी प्रातनाओं को बिंतियों को ले खुदा और जिस तरह से तू इसके जवाबों को लेकर आना चाहता है वैसा तू लेकर आ खुदा हम पिता बिंती करते हैं, हमारी प्रार्तनाओं को तु सुन और हमारे धन्यवाद का बलीदान तु ग्रहन कर अपने घुटनों पर आकर पिता परमेशर अपने हाथों को उठा कर खुदा हम तुझे धन्यवाद का बलीदान देते हैं हमारा धन्यवाद स्वीकार कर मेरे पिता नासरी येशु के नाम से हमारा धन्यवाद बलीदान स्वीकार कर नासरी येशु के नाम से हम ये प्रार्तना बिंती को करते है सुन और कभूल कर पिता आमेन, आमेन, आमेन Thank you Father, Thank you Jesus धन्यवाद करते है पिता धन्यवाद पावित्रात्मा। धन्यवाद प्रभूए शुमसी। धन्यवाद पिता। तीलरो पहो उबाब आस केल रुबांत आस का, जहे जहे खातीन आखाताल लाहसी, गिया आवो बहुताल एक बरोखोसा, तू बढ़े और हम घटे पवितर परमेश्वर, नासरेश के नाम से बिंती करते है, सुन और कबूल कर पिता, आमेन, आमेन, आमेन.